नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी यूटूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन और चार अक्टूबर मकर रासी के महारासी फलके बारे में दोस्तों चाहि कोई भी जान लगा दी लेकिन दोस्तों आज का यह घटना कोई नहीं रोक सकता जी हां दोस्तों यह घटना होकर रहेगा और जो भी आपके दुस्मन है जो भी आपके विरोधी वर्ग है वो सोचेंगे कि यह अनर्थ कैसे हो गया जी हां दोस्तों आप सभी को बता दें कि आपकी रासी में आपके कुंडली में अब गरहों की परिवर्टन हो चुका है जिनके कारण दोस्तों आप सभी के जीवन काल में पांच बड़ा अनर्थ वाली घटना होगी जी हां दोस्तों कहने का तातपर वह है कि दोस्तों जो घटना आपने कभी सोचे नहीं थी जो घटना आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा दोस्तों वे बड़ी घटना अब आप सभी के जीवन काल में होने वाले हैं जी हाँ दोस्तों तो दोस्तों जाईशी बात है कि सभी दुस्मन सभी जलने वाले वेक्ति काएंगे कि ये तो अनर्थी ही हो गया इनके जीवन काल में इतनी बड़ी खुस खबरी आखिर केसे मिल गई केसे इनका जीवन अचानक से बदल गया जी हाँ दोस्तों आप सभी के जीवन काल में जो गरों की सिती बनने वाली है उनके कारण दोस्तों आप सभी के जीवन काल एक जटके में बदल जाएगा जी हाँ दोस्तों और सभी लोग देखते ही रह जाएंगे पर दोस्तों आप सभी को बता दें कि यह आज की इस वीडिय तो दोस्तों, हाथ में आया ये मोका आपके जीवन काल से जा सकता है। अचानक इसे स्विरकृति मिलने वाली हैं, जिनसे कि दोस्तों आप सभी का जीवन रातो रात बदल जाएगा। जिहां दोस्तों, आप सभी को बताने की पहले सी मंगल आपके कुंडली के लिए सुभ इस्तिती में थी, लेकिन दोस्तों जहां सुकर और गुरु की इस्तिती बन गई, उनमें आपको बहुती बड़ी ऐसी संभावना मिलेंगे, जिनसे दोस्तों आप सभी का जीवन देखते जिने पाने के लिए आप पिछले समय से मेहनत कर रहे हैं, जिने पाने के लिए आप पिछले कई समय से कर्म कर रहे हैं, जिहां दोस्तों, हम आप सभी को बता दें की, मंगल की इस्तिती पहले सी आपके जीवन काल में सुभ हैं, जिनके कारण दोस्तों, आपके सोचने की छ शुक्र यानि की देवी मालक्षमी की वास आप सभी के जीवन काल में अब प्रारम होने वाले हैं जी हाँ दोस्तों और दोस्तों यह तीन देवी देवताओं का आशिरवाद आप सभी के जीवन काल में होना यानि की दोस्तों आपके कर्मों का फल आपको मिलना तई है जी तूफान आएगा जी हां दोस्तों और दोस्तों एसे में आने वाले दो दिनों के अंदर आपको कुछ बातों को ध्यान में रखना बहुत ही अवश्चक होंगे दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे हर एक बात बहुत ही विस्तार तरीके से तो दोस्तों आप वीडियो को बिल्कुली मिच न करें और दोस्तों सुरू से अंतर तक ध्यान से देखेगा साथी साथ दोस्तों इनमें आप सभी महत्पुन जानकारी के बारे में भी जानेंगे कि यह समय आपको किन-किन छेतरों को लेकर शावधान रने होंगे कौन से कार आपके लिए भागे साली होंग और कीन-किन छेतरों में आपको कार करने से लाप की प्राप्ति होगी और भगवान मालक्षमी जी के आशिम आशिरबात से आपके घर के माहुल में पारवारिक जीवन में आपके प्रते एक छेतरों में क्या-क्या शुदार होंगे तो दोस्तों आंतर तक देखिएगा। उ आधि याप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें साथी बेल आ इकन को प्रेस करके डाल पर स्लेड कर लें तो अची दोस्तों बात करते हैं अच्छे वीचार से, जोगी दोस्तों आपको आने वाले जीवन काल में यह बात हैं आगे चल कर बहुत ही काम्याभी देने वाले शावित होंगे एक बार की कता है देवरिसी नारत और रिसी अंगारा कहीं जा रहे थे रास्ते में उसकी नजर एक मिठाई की दुकान पर पड़ी दुकान के नजदी की जुठी पतलों का धेर लगा γए था उस जुठन को घाने के लिए जैसे ही एक कुटा आता है वेसे ही उस दुकान के माली उसको जोर से डंडा मारता है डंडे की मार खाकर कुटा चिंक्ता हुआ वहाँ से चला जाता है ये द्रिस देखकर देव रिसी को हंसी आ गई, रिसी अंगारा ने उनसे हंसी का कारण पूछा, नारद बोले है रिशिवर, यह दुकान पहले एक कंजूस वेक्ति की थी, अपनी जिंदिगी में उसने बहुत सारा पैसा एकठा किया, और इस जन में वो कुता बन कर पैदा और यह दुकान मालिक उसी का पुत्र है, देखो जिसके लिए उसने बेशुमार धन एकठा किया, आज उसी के हाथों से उसे जूठा भोजन बे नहीं मिल शका, करफल के इस खेल को देखकर मुझे हासी आ गई, जहां दोस्तों, मनसु को अपने शुब और आशुब करमों क का फल जरूर मिलता है, बेशक इसके लिए उसे जन्मों जन्मों की यात्रा क्यों नप करनी पड़े, जहां दोस्तों, गर आप अमारे इन बातों से सामत हैं, श्री कृष्ण जी का अच्छे ज्यान से सामत हैं, तो दोस्तों वीडियो को एक प्याराशा लाइक आवश्य कर दें, और इनके लिए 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 जैस्री कृष्ण राधे राधे, तो आए दोस्तों इसे के साथ बात करते हैं, कि मालक्षमी जी की किरपा से आपके आने वाले जीवन काल में कौन-कौन से बड़े बदलाव होने वाले हैं, अगले दो दिनों के अंदर में कौन-कौन से पड़े चमतकार होने वाले हैं, और दोस्तों आपको कौन-सी विश्यस बातों को ध्यान रखना होगा, कौन-सी महत्वपून उपायां को करनी है, जिसे कि दोस्तों आपके घर में मालक्षमी धन बरसाते रहे, दोस्तों मालक्षमी जी के आशिरवात से आपके ग्रह पर महिलाओं के लिए बहुती अनुकुल बनी हुई है, इन्हें अपने लक्ष हासिल करने में शफलता मिलेगी, साथिसाथ दोस्तों आपने भावनाओं पर नियंतरन रखें तक कोई भी परेशानी आने पर घावराने की वज़ाए उसका समाधान ढूंडें, आपको अवस कासी सफलता मिलेगी, बिजनेस में भी बेहतरिन ओर्डन या डील होने की शामभावना बनी हुए है, तो हज तरीके से इन्हें हल करने का प्रयाश करें, नुकृ में किसी प्रजेक्ट में सफलता मिलेगी, साथिसाथ दामपद जीवन में चली शमाशियों का हल मिलेगा, प आपके अच्छे कर्म परधान होने के कारण, दोस्तों आपके घर में एसी खुश खबरियां, एसे सुप समचार दस्तक देने वाले हैं, जिसे कि दोस्तों आपका पूरा परिवार खुशी से जुम उठेगा, दोस्तों आप अपने गर्द्य विदियों को नया रूप देन है, आज उस पर काम करने का उत्तम समय है, संतान को भी कोई उपलब्दी मिलने से घर में खुशी वरा बाताव रन रहेगा, साथी किसी रुके विकार में भी गती आएगी, इनके साथ सार दोस्तों आपको इन दिन में कुछ शाबदानिया भी देख कर चलनी होगी, कोई वि अपने काम से ही मतलब रखें, घर के बड़ी बजरों की शल्हाव सहयों का भी आवसर अनुसारन करें, इसमें आपको कई परकार के सफलता मिलेंगे, वेबसाइक गती विदिया निर्वद्द ही चलती रहेगी, सहयों तदा करुशारियां का भी पूर्ण रूप से साथ मिल आलास के कारण काम न टालें, वालकि कारें को समय पर अनुशार पूर्ण करने की कोशिश करें, इसमें वेबसाइक पक्ष में कुछ महत्तपुन इस्तियां बन रही है, इसलिए गंबिर्टा के साथ अपने कामों को अंजाम दें, देमी गती से चल रहे काम में आप सुधार आएगा, इसमें मार्केटिंग सेबंदी कारे को पूरा करने के लिए बहुती अनुखुल है, आपको उचित सफलता मिलेगी, वेबसा में उत्पादन छमता में सुधार आना शुरू होगा, आर्थिक इस तियां में भी बहतर होगी, इसमें मार्केटिंग सेबंदी कारे को निप्टाने की कोशिश करें, पर पटी से सबंदी वेबसा में कोई बहतरिन डिल होने की संभाव ना है, लेकिन अपनी प्यारवारी गत्तिविदियों को किसी के समक्ष भी जाहिर न करें, विवाँ को कारवार सबंदी परियार शफल रहेंगे, किसी की सलापर विश्वास करने से पाले, उसके सभी पहलुवा पर ध्यान देना भी जरूरी है, दोस्ता बात करता आपके लव लाइप के बारे में, विवाई समवन्दों में मदूरता रहेगी, प्रेम समवन्दों में भी भावनातमा नजदेकियां बढ़ेगी, पति-पत्नी के समवन्दों में अनरजन सबंदी प्रोग्राम बनाएं, दोस्तों आपके स्वास्त के बारे में बात करें, तो स्वास्त उत्तम रहेगा, उची दिन्चारिया और खानपान आपको स्वास्त और उर्जवान बना कर रखेंगे, गैस और बदाजमी की वज़े से सरीर में सुस्ति और ठकान र प्रोग्राम बनापानी रहती है, शुक्रवार के दिन मा लक्षमी को लाल बिंदी, चुन्री, चुडियां सहित अन्शोलर शिंगर अरपित करें, इससे सोभाग की ब्रेदी होती है, साथी पती की उम्र लंबी होती है, शुक्रवार के दिन लक्षमी सुरूत, कनकधारा या फिर स्री सूत का पाठ करें, इससे आपके सभी मनो कामनाय पूर्ण हो जाएंगे, शुक्रवार के दिन लक्षमी का आशिर्वात आप सभी को प्राप्त हो, सच्चे दिल्शे कमेंड बॉक्स में, जै मालक्षमी जरूर लिखें, और विडियो को लाइक सेर जरूर करें धन्यवाद